ये जितने विदेशी आए हैं सब हर्षवर्धन के समय आ जाते लोग, चाहे राजेंद्र चोल के समय, अशोक के समय, मुगल सल्तनत खत्म हो जाती थी पंद्रह हद है भारत का भैया, तेरह साल का आदमी फिर से शासक बन गया और भारत में कोई नहीं हरा पाया। हम लोग जो गुलाम बने ना, इसके पीछे एक और भी रीजन था। ये जितने विदेशी आए हैं सब, चाहे और ये जो अंग्रेज आए हैं, फ्रेंच आए हैं, ये सब हर्षवर्धन के समय आ जाते लोग, चाहे राजेंद्र चोल के समय, अशोक के समय। अशोक बहुत खतरनाक था, वो कहने के लिए तलवार छोड़ा था, ये तलवार निकाल के रखता था, आप गले मिलते सब लोग जा, जा, मिलते थे, हाँ सर आइए एकदम सब, कोई सारा दुश्मनी भुला के हम लोग गले मिलते, देखते तो बटले है पिछुआ, उसे कौन कहेगा गले ना मिलेंगे यहाँ पर सबको। तो बहुत खतरनाक था। तो हम लोग के यहाँ के राजा ही इतने छोटे छोटे हो गए, विदेशियों को मौका मिल गया, वरना अगर हमारे ही राजा बड़े रहते तो क्या कोई आ पाता क्या यहाँ? सोचिए कोई विदेश से वंश आया, शुरुआत में आया, उसका संस्थापक बाबर चार लड़ाई लड़ा, मर गया, वंश लड़खड़ा जाएगा। फिर संभालने कौन आया? हुमायूं। हुमायूं अच्छे से संभाले संभाले हुमायूं को भागना पड़ गया, और जब लौट के आया मर गया। क्या हो गया? मर गया। मुगल सल्तनत खत्म हो जाती थी पंद्रह सौ छप्पन अगर भारत का एक भी बड़ा योद्धा खड़ा हो जाता, कोई था ही नहीं वहां पे। ये ससुरा दोबारा खड़ा हो गया इसलिए कि यहाँ कोई था ही नहीं, कोई था ही नहीं यहाँ पर बड़ा शासक रोक सके। यहाँ पर छोटे छोटे राजाओं में अपने में लड़ाई हो रही थी। वरना आप खुद सोच के देखिए, अकबर का जन्म कब हो रहा है? पंद्रह सौ बयालीस, पंद्रह सौ बयालीस। अकबर का बाप मर गया पंद्रह सौ छप्पन, तो बयालीस छप्पन मतलब तेरह साल की उम्र थी, तेरह साढ़े तेरह साल का। तो बाबर मर चुका है, हुमायूं मर चुका है, अकबर कितने साल का? तेरह साल। हद है भारत का भैया, तेरह साल का आदमी फिर से शासक बन गया और भारत में कोई नहीं हरा पाया। तो ये उसकी बहादुरी नहीं, हमारे यहाँ राजाओं की आपस में फूट इतना। अब हुमायूं यहाँ पे क्या हो गया? मर गया। अब अगर ये खबर फैल जाती कि हुमायूं मर गया है तो मुगल सल्तनत की वहीं पर खत्म हो जाता, मुगल सल्तनत दोबारा पनप ही नहीं पाता। इसलिए हुमायूं की मरने की खबर को लगभग सत्रह दिन तक छुपा के रखा गया था कि हुमायूं मर गया है, उसको अंदर ही दफना वफना दिया गया, सारा चीज हो गया हुमायूं के मकबरा वगैरह में चुपचाप। अब इधर दिक्कत ये हुआ, हुमायूं क्या हो गया? मर गया। पूरे भारत में हल्ला हो गया कि हुमायूं मर गया। अरे भाई हुमायूं राजा था उस समय का, हल्ला नहीं हो जाएगा, मर गया। जितने शेरशाह सूरी के बचे हुए लोग थे और जितने मुगल के दुश्मन थे सब एक हो गए। कहा कि मर गई रे ससुरा तू नहीं, तो कुछ बिहार से आया, कुछ इधर से, कुछ राजस्थान से, कोई कुछ, पूरी एक भयानक फौज रेडी हो गई। मार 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 ससुरा मर गया यहाँ पे, बेटवा तेरह साल का है। लेकिन फिर वही सेना का नेतृत्व कौन करेगा, कौन नेतृत्व करेगा? तो अकबर के खिलाफ सेना बनी, लेकिन उस सेना का नेतृत्व कौन करेगा पता ही नहीं। देखिए किस्मत भी बहुत बड़ा चीज होती है। अगर कोई मजबूत शासक रहता, अकबर को निपटा दिया रहता। अरे अकबर से तो लड़ना नहीं था, बैरम खान से लड़ना था। राजा बहुत बड़ा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। युद्ध के मैदान में राजा खड़ा हो गया ना, सेना का मनोबल ऐसे ही बड़ा हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर मराठे ऐसे ही एक लड़ाई में हार गए थे। आगे पढ़ना होगा, पानीपत के तृतीय लड़ाई में जो मराठा सेनापति था उनका एक बहुत करीबी को तीर लग गया, मर गया। भाई इमोशनल हो गए, कहा मार दिया है अब ना छोड़ेंगे, हाथी पे से उतर गए।
उतरने के बाद इतना काटे थे, लेकिन उनकी सेना देख रहा हमारा सेनापति हाथी पे नहीं है, मरा गया क्या? अरे भैया आप ये तो देखिए, आपको हाथी पे रहना ज़रूरी है, आपकी सेना देख के लड़ रही है, आपको कौन पता कि हाथी छोड़ के आप पैदल मार रहे हैं बाहुबली की तरह। तो सेना का वहाँ रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पूरी सेना एकवट गई किसे मारने के लिए? हाँ अकबर। कोई नेता नहीं मिल रहा है, सेना का नेतृत्व कौन करेगा? तो सेना का नेतृत्व राजस्थान के एक सेनापति को दिया गया, जिसका नाम था हेमू। क्या नाम था? हेम। क्या क्या नाम था? हेम। हेमू को नेतृत्व दिया गया। हेमू ने तत्काल दिल्ली कब्जा कर लिया। हेमू ने क्या कर लिया? दिल्ली कब्जा कर लिया। अब क्या करे? अकबर के पहुँचने से पहले दिल्ली कब्जा हो चुका है, हुमायूं मर चुका है और अकबर राजा भी नहीं बना है, पंजाब का सूबेदार है। तो अकबर का राज्याभिषेक कराना ज़रूरी था कि नहीं, ताकि एक तत्काल तो आपको राजा मिले ना भैया। तो कालानौर में मिर्ज़ा कासिम ने किसका राज्याभिषेक कर दिया? भारत का राजा कौन बन गया? अकबर। उसका सेनापति बैरम खान। सेनापति दिल्ली हाथ से जा चुका। उस समय दूसरा सबसे बड़ा शहर था आगरा। अब ये सीधी अपनी सेना लेके कहां पहुँचा? आगरा। आगरा की ओर कूच कर दिया कौन? बैरम खान। साथ में कौन है? अकबर। और कहां की ओर कूच कर दिया? आगरा की ओर। आगरा पहुँचने से पहले हेमू ने आगरा पे कब्जा कर लिया। हेमू ने कब्जा किस पे कर लिया? आगरा। अब इनके पास कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी नहीं बचा। कहा कि मरना है तो यहीं, अब युद्ध की तैयारी करना। और उधर हेमू ओवर कॉन्फिडेंस में, ससुरा हमरे ऐसा सेनापति एक दिन पहले दिल्ली कब्जा किए हैं, दो दिन बाद यहाँ पे आके आगरा कब्जा कर लिए, हम भी उपाधि धारण करेंगे विक्रमादित्य। ले धारण कर लिया उपाधि, कौन सी उपाधि? विक्रमादित्य। अरे मरल राजा था, तेरह साल का लड़का था, नहीं समझे? विक्रमादित्य की उपाधि किसने धारण कर लिया? हेमू। हेमू तो बताइए, इधर महागठबंधन सेना का नेतृत्व कर गया था हेमू, और उधर अकबर की सेना का नेतृत्व बैरम खान। कौन कर रहा था? बैरम खान। आगरा हाथ से निकल गया, दिल्ली हाथ से निकल गया। तो दिल्ली के पास है, पास है पानीपत। कौन सा जगह? पानी। वही पानीपत जिसमें अकबर का, अकबर का दादा बाबर लड़ा था। पानीपत का है दिल्ली के ऊपर हरियाणा में, दिल्ली के ऊपर हरियाणा। पानीपत में सेना लग गई। अकबर कितने साल का? तेरह साल। सेना का नेतृत्व बैरम खान। बैरम खान का मनोबल, अकबर का मनोबल टूटा हुआ है, क्योंकि जिसके घर में बाप मरल होगा अब बेटा को युद्ध करने के लिए दे दीजिएगा, बड़ी दिक्कत होता है। सोचिए, राज सिंहासन दिखने में अच्छा लगता है बट बहुत उटपटांग होता है। और उधर हेमू का ओवर कॉन्फिडेंस, ससुरा आगरा जीते, दिल्ली जीते, अब पानीपत जीतेंगे, मारेंगे इस ससुरा अकबर को। बैरम खान ने समझदारी कर दिया। बैरम खान ने कहा कि हेमू हाथी पे बैठा, जिंदा या मुर्दा हाथी से उतार दो, ये दिखेगा ही नहीं और सेना का मनोबल गिर जाएगा। तो पहले लड़ाइयां मनोबल पे होती थी। आप बाहुबली मूवी देखे होंगे तो जब युद्ध हो रहा था तो जो करियट्ठा सेना लेके आया था, क्या नाम था उसका, काल के <laughs> मुझौसा जो रहता है या का उल्लू का बोलता है ससुरा। उस ससुरा जैसे बाहुबली की सेना में घुसता है ना, सबसे पहले झंडा तोड़ देता है। जो झंडा होता है माहिष्मती का, उसको तोड़ के अपना करिया झंडा लगा देता है। पूरा करिया झौसल लोग का अधिकार हो गया। बाद में झंडा तोड़ के हटाया जाता है। तो बैरम खान ने कहा कि ससुरा हेमू मरे या ना मरे, वो हाथी से उतरना चाहिए, चाहे कुछ भी कर लो। इसने तीरंदाजों को छुपाया, कहा कि कोई तीर नहीं चलाएगा। शुरुआत की युद्ध के लगभग चार घंटे तक कोई तीर नहीं चला। तो हेमू की सेना में उसके सैनिकों में यह कॉन्फिडेंस आ गया कि लगता है अकबर की सेना में तीरंदाज नहीं है, और यही सबसे बड़ी गलती साबित हो गई। और हेमू ने, हेमू खुल के लड़ाई लड़ने लगा, खुल के मैदान में। यह ससुरा चार घंटा हो गया, अब बेले को तीर नहीं चलाया। अरे बैल कहीं का तीरंदाजवा सब पिछवा था सब। और सख्त आदेश था बैरम खान का कि हम हेमू को अपने पीछे लेके दौड़ेंगे, और हेमू ओवर कॉन्फिडेंस में दौड़ाएगा किसको? बैरम खान को। तो युद्ध में बैरम खान आगे चला गया, और युद्ध में जैसे आगे आया तो हेमू से लड़ाई चालू हो गई। और लड़ाई चालू होते हुए बैरम खान भागा थोड़ा सा पीछे, तो हेमू को लगा अरे ससुरा भाग रहा है, दौड़ाओ। रे बकलवा दौड़ा के उधरे ले गया जिधर कौन थे सब तीर अंदाज बैठा, मारा सब मुंहे में तीर भर दिया सब, हाथी से गिर गए कौन? हेमू। सेना में भगदड़ हो गया कि सेनापति हमारा चला गया, अब काम खत्म। सेनापति मरा, युद्ध खत्म। सेनापति मरते युद्ध क्या हो जाता है? खत्म हो जाता है। और तेरह साल की उम्र में अकबर ने राजा बना छप्पन में, और राजा बनने के बाद तेरह साल की उम्र में कौन सा युद्ध जीत लिया? पानीपत का द्वितीय, और दोबारा मुगल सल्तनत की स्थापना हो गई।